Maagh Maagh ਮਜਨ ਸੰਗ ਸਾਧੂਆਂ ਧੂੜੀ ਕਰ ਇਸਨਾਨ, ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਸੁਣ ਸਭਨਾ ਨੋ ਕਰ ਦਾਨ। ਜਨਮ ਕਰਮ ਮਲ ਉਤਰੈ ਮਨ ਤੇ ਜਾਏ ਗੁਮਾਨ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਨ ਮੋਹੀਏ ਬਿਨਸੈ ਲੋਭ ਸੁਆਨ। ਸੱਚੈ ਮਾਰਗ ਚਲਦਿਆਂ ਉਸਤਤ ਕਰੇ ਜਹਾਨ, ਅਠਸਠ ਤੀਰਥ ਸਗਲ ਪੁੰਨ ਜੀਅ ਦਇਆ ਪਰਵਾਨ। ਜਿਸਨੋ ਦੇਵੈ ਦਇਆ ਕਰ ਸੋਈ ਪੁਰਖ ਸੁਜਾਨ, ਜਿਨਾ ਮਿਲਿਆ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਨ। ਮਾਘ ਸੁੱਚੇ ਸੇ ਕਾਂਢੀਐ ਜਿਨ ਪੂਰਾ ਗੁਰ ਮਿਹਰਬਾਨ। अर्थात गुरु साहिब उपदेश देते हैं, मेरे प्यारे, माघ रूपी जीवन से पूरा लाभ उठाना चाहते हो तो सदैव साधु की संगति में रहो और उसकी चरण धूलि में स्नान करो। सुरत द्वारा अंतर में नाम को सुनो। खुद भी ध्यान हरि के नाम के साथ जोड़ो और दूसरों को भी हरि का नाम जपने की प्रेरणा दो। नाम के अभ्यास से मन पर चढ़ी जन्मों जन्मों के कर्मों की मैल उतर जाएगी और अहंकार का नाश हो जाएगा। इससे काम, क्रोध और मोह से छुटकारा मिल जाएगा तथा लोभ रूपी कुत्ते का नाश हो जाएगा। जो कोई प्रभु प्राप्ति के इस सच्चे मार्ग पर चलता है, सारा संसार उसकी स्तुति करता है। ऐसे समझना चाहिए कि उसे अड़सठ तीर्थों के स्नान, हर प्रकार के दान पुण्य, जीव दया आदि श्रेष्ठ कर्मों का फल प्राप्त हो गया है। जिसको प्रभु स्वयं दया करके इस मार्ग पर चलने का सौभाग्य प्रदान करता है, ऐसा पुरुष ही बुद्धिमान या ज्ञानी है। जिन्हें अपना प्रभु मिल गया है, नानक उन पर बलिहारी है। माघ रूपी मनुष्य जन्म में वे पुरुष ही निर्मल कहे जा सकते हैं जिन पर पूर्ण गुरु ने कृपा कर दी है। गुरु साहिब द्वारा किए गए माघ माह के वर्णन में उपदेशात्मक भाव प्रबल है। आप परमेश्वर प्राप्ति की इच्छुक आत्मा को वे गुण धारण करने की प्रेरणा देते हैं जिनसे अनंत जन्मों के कर्मों की मैल साफ हो जाए और आत्मा निर्मल होकर परमात्मा के साथ मिलाप करने के योग्य हो जाए। माघ मज्जन संग साधुआं धूड़ी कर स्नान। गुरु साहिब कर्मों के नाश और मन तथा आत्मा की निर्मलता के लिए दो साधन बताते हैं, साधु की संगति और नाम का ध्यान। वाणी का यह प्रसंग पहले पढ़ आए हैं। संत का संग वड भागी पाइए, संत की सेवा नाम ध्याइए। साधु की संगति बड़े भाग्य से मिलती है और परमेश्वर का नाम साधु की संगति में ही जपा जा सकता है।
गुरु अर्जुन देव जी का कथन है, महिमा साधु संग की सुनो मेरे मीता, मैल खोई कोट अग हरे, निर्मल पए चीता। साधु की संगति की महिमा अपार है। साधु की संगति से मन की मैल दूर होती है, करोड़ों घोर पाप नष्ट हो जाते हैं और मन निर्मल हो जाता है। मन पर संगति का प्रभाव बहुत जल्दी पड़ता है। इंसान जैसी संगति करता है, उसकी मनोदशा वैसी बन जाती है। गुरु अर्जुन देव जी की वाणी है, अंतरजामी पुरख विधाते सरदा मन की पूरे, नानक दास यह सुख मांगै, मोको कर संतन की तूरे। चरण धूड़ तेरे जन की होवां, तेरे दर्शन को बल जाई, अमृत बचन हृदय उर धारी, तो कृपा ते संग पाई। ऐसे प्रसंगों में मनमत त्याग कर सतगुरु की शरण प्राप्त करने और तन मन से सतगुरु के उपदेश पर अमल करने का भाव प्रकट किया गया है। इनका संबंध सतगुरु के बाहरी स्वरूप से है। इसके साथ ही बहुत से प्रसंगों में चरण धूलि द्वारा नाम के प्रकाश या सतगुरु के आंतरिक स्वरूप के प्रकाश की ओर भी संकेत किया गया है। गुरु नानक साहिब का कथन है, शब्द गुरु सुरत धुन चेला। आप समझाते हैं कि गुरु का वास्तविक स्वरूप शब्द यानी नाम है, जिसकी पहचान सुरत को अंतर में जाने से होती है। गुरु अर्जुन देव जी वाणी के एक अन्य प्रसंग में कहते हैं, सद सदा सिमरतब्बे स्वामी, सास सास गुण बोलई, बिनवंत नानक धूर साधु, नाम प्रभु अमोलई। शब्द यानी नाम के प्रकाश और संतों के नूरी स्वरूप के प्रकाश से एक ही भाव है और उसको ही संतों की चरण धूलि भी कहा गया है। प्रभु का भक्त इस धूलि के लिए विनती करता है तथा अपनी लिव सदैव नाम के साथ जोड़कर रखता है। गुरु रामदास जी की वाणी है, अमृत नाम निधान भोजन खाया, संत जना की तूर मस्तक लाया। नाम के अमृत को ही संतों की चरण धूलि कहा गया है और इसे ही आत्मा का सच्चा भोजन माना गया है। गुरु साहिब फरमाते हैं, त्रिपत अघावन साचै नाए, अठसठ मज्जन संत तुराए। आप कहते हैं कि मन में सच्चा संतोष भी प्रभु के नाम द्वारा उत्पन्न होता है। संतों की चरण धूलि के स्नान में अड़सठ तीर्थों का स्नान समाया हुआ है। प्रत्यक्ष है कि इस चरण धूलि का बाहरी धूलि से कोई संबंध नहीं है।
हर का नाम ध्याए सुन सबना नो कर दान। गुरु साहिब नाम ध्याए सुन का उपदेश दे रहे हैं। अंदर लिव लगाकर नाम की ध्वनि को सुनने से धीरे धीरे आत्मा पर लगी पिछले जन्मों के कर्मों की मैल उतर जाती है और आत्मा निर्मल होकर परमात्मा से मिलाप के योग्य बन जाती है। गुरु साहिब समझाते हैं कि सतगुरु के उपदेशानुसार अपनी लिव अंतर में नाम के साथ जोड़ो तथा दूसरों को भी नाम के साथ जुड़ने के लिए प्रेरित करो। जिसे घर में दबा हुआ खजाना मिल जाए, वह सारे घर वालों को उसके बारे में बताता है। इसी तरह जिस साधक को अंतर में नाम का अमूल्य भंडार मिल जाता है, वह दूसरों को भी अपने अंतर में वह भंडार प्राप्त करने के लिए कहता है। गुरु रामदास जी की वाणी है, जन नानक धूड़ मंगै तिस गुर सिख की, जो आप जपै अवरै नाम जपावै। गुरु साहिब कहते हैं कि गुरु का वह शिष्य धन्य है जो खुद भी नाम का जाप करता है और दूसरों को भी नाम जपने के लिए प्रेरित करता है। जन्म कर्म मल उतरै, मन ते जाए गुमान, काम क्रोध न मोहिए, बिन सै लोभ सुआन। जो साधक साधु की संगति करके नाम के साथ लिव जोड़ लेता है, उसकी आत्मा से जन्मों जन्मों के कर्मों की मैल उतर जाती है। वह काम क्रोध के हमले से बच जाता है और लोभ रूपी कुत्ता भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वह मोह ममता और आशा तृष्णा के रोग से भी मुक्त हो जाता है। गुरु नानक साहब की वाणी है, शब्द रते से निर्मले, तज काम क्रोध अहंकार, नाम सलाहन सद सदा, हर राखै उर धार। जिनकी आत्मा शब्द यानी नाम के रंग में रंग जाती है, वे काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से मुक्त हो जाते हैं और उनका उस निर्मल हरि में निवास हो जाता है। गुरु अमरदास जी कहते हैं, गुरमुख हर जियो सदा ध्यावै, जब लग जी प्राण, गुर शब्दी मन निर्मल हुआ, चूका मन अभिमान। आप उपदेश देते हैं कि गुरुमुखों की संगति द्वारा सारा जीवन श्वास श्वास अपनी लिव परमेश्वर के शब्द के साथ जोड़कर रखो। इससे मन विषय विकारों के चंगुल से छूटकर अहंकार के रोग से मुक्त हो जाएगा। सच्चा मार्ग चलदियां उस्तत करे जहान।
इस समय हम सब माया के प्रभाव के कारण झूठे मार्ग पर चल रहे हैं। हम संसार की शक्लों और पदार्थों के मोह में इतना खो जाते हैं कि हमारा परमात्मा की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। यदि भूले भटके परमात्मा के साथ मिलाप की भावना जागृत होती भी है तो मन मर्जी के बहिर्मुखी साधनों में खोए रहते हैं। ये सब झूठे मार्ग हैं जिनके द्वारा ना लोक संवरता है ना परलोक। गुरु साहिब समझा रहे हैं कि केवल चलते जाना काफी नहीं, मार्ग भी ठीक होना चाहिए। यदि मंजिल पूर्व की ओर है लेकिन हम पश्चिम की ओर चलते जाते हैं तो जितना ज्यादा चलते हैं उतना अधिक मंजिल से दूर होते जाते हैं। बिना चले कभी कोई मंजिल पर नहीं पहुंच सकता, परंतु मन मर्जी के बजाय हमें परमेश्वर के हुक्म के अनुसार चलना है। गुरु साहिब संत सदगुरु की संगति में नाम की कमाई करने को सच्चा साधन और सच्चा मार्ग कहते हैं। इस मार्ग पर चलने से परमेश्वर के साथ मिलाप हो जाता है तथा लोक परलोक दोनों में सच्ची बड़ाई प्राप्त होती है। अठसठ तीरथ सगल पुन्न जी दया परवान। जिसने साधु की संगति का लाभ उठाकर नाम के साथ लिव जोड़ ली, उसने मानो अड़सठ तीर्थों में स्नान कर लिया और सब पुण्यों का फल ले लिया। गुरु साहिब नाम के दान को ही सच्चा दान और नाम में स्नान को ही सच्चा स्नान मानते हैं। दूसरा कोई स्नान आत्मा को निर्मल नहीं कर सकता और सतगुरु द्वारा नाम के दान के सिवाय कोई दूसरा दान जीवात्मा को जन्म मरण की जंजीरों से मुक्त नहीं कर सकता। संतों ने दो प्रकार की दया मानी है, पहले दूसरों पर दया करना और फिर अपनी आत्मा पर दया करना। परमेश्वर से बिछुड़कर चौरासी के चक्कर में फंसी आत्मा को साधु की संगति और प्रभु के नाम द्वारा पुनः प्रभु में विलीन करके जन्म मरण के बंधनों से आजाद कर लेना अपनी आत्मा पर सबसे बड़ी दया करना है। गुरु साहिब ने परवान शब्द का प्रयोग किया है। संतों की संगति द्वारा नाम के साथ लिव जोड़ना और दूसरों को नाम के साथ लिव जोड़ने में सहायता देना श्रेष्ठ पुण्य और सच्ची जीव दया है, जो मालिक के दरबार में स्वीकार होती है और जिसके द्वारा जीव का मालिक के दरबार में स्वागत होता है। जिस नो देवै दया कर सोई पुरख सुजान।
गुरु साहिब सच्ची बुद्धिमता या सच्चा ज्ञान भी नाम की कमाई को ही मानते हैं। आप कहते हैं कि वास्तव में बुद्धिमान और ज्ञानवान वही है जिसको परमात्मा दया करके संतों की संगति द्वारा सच्चे नाम की दात बख्श देता है। जिना मिलिया प्रभ आपना, नानक तिन कुर्बान, माघ सुचे से कांढियै, जिन पूरा गुर मेहरबान। जिनका साधु की संगति में नाम की कमाई के द्वारा परमेश्वर के साथ मिलाप हो जाता है, उन पर बलिहारी जाना चाहिए। ऐसे मालिक के भक्तों, प्यारों और गुरुमुखों की जितनी महिमा की जाए कम है। माघ के महीने में पवित्र और उज्जवल वही हैं जिन्होंने पूरे गुरु की दया से नाम के साथ लिव जोड़ ली है।